हलो एब्रिवन मेरा नाम राहूल मिस्रा है और आप मुझे देख रहे हैं पाई यार स्कॉयर कर दोस्तों डेली करेंट अफेर में आप लोगों का स्वागत है और आज हम लोग जो करेंगे वो करेंगे दो जनुवरी के करेंगे जो कि हमारे आने वाले जो भी competitive exam होंगे इसमें बहुत ज्यादा helpful रहने वाले हैं तो बात को बिना लंबा कीचे हुए सिधे questions से start करेंगे पहला question आप लोगों को screen पर है इसको आप लोग पढ़िये और answer देने की कोशिस करिए ठीक है पहला question है which union ministry has established and export promotion cell with an aim to create a sustainable ecosystem for the entire nsme micro small and medium enterprises development ठीक है इसका question कई हो गया और इसके option दिये गए हैं आप लोग एक बार question को पढ़िये answer देने की कोशिस करिए और तब तक इस question से related और भी जो जानकारी है मैं आपको बता रहा हूं यहां पर बात हुई है micro small and medium enterprises की तो इसकी मिनिस्टर जो हो जाएंगे वह हैं गिरिराज सिंग और इस question का जो answer हो जाएगा none of these हो जाएगा ठीक है इस question का answer none of these होगा क्योंकि जिस केंद्री मंत्राले की बात हुई है जो केंद्री मंत्राले पूंचा गया है वह MSME मंत्राले ही है micro small and medium enterprises ministry की ही बात की गई है वही इसका answer होगा और वह option में कहीं नहीं है इसलिए इसका answer none of these हो जाएगा अगला question आप लोगों की screen पर है which state got a separate high court on 1st January 2019 is the 25th high court of India यहां पिए ध्यान रखने वाली बात जरूरी है कि 25th high court होगा इंडिया का वो ठीक है option आप लोगों के सामने है आप लोग इसको देखिए और एक बार खुद से try करिए एक बार पढ़के answer देने कि फिर इसके बाद में बता रहा हूं कि फिलाल इसका answer जो हो जाएगा इसका answer हो जाएगा option नमबर डी आंद्रप्रदेश ठीक है आंद्रप्रदेश को अभी अपना नया high court मिला और वो कौन से हो जाएगी सिक्रिम कभी यहां पर जिक्र हुआ है option में सिक्रिम की capital गैंक टोक हो जाएगी सीम पाउन कुमार चैंबलिंग हो जाएगे इसके गवर्नर जो है गंगा प्रशाद हो जाएगे मिजोरम की capital एजवाल होगी अगला question आप लोगों के screen पर है अगला question आप लोग द देखिए और बार बताने के कोसिस करी ऑफ़र quo को देख कर फिर इसके बाद में बताता हूं थीक है यहां तेलंगाना की बात हुई है तो तो तेलंगाना की capital हैधराबाद हो जाएगी ठीक है और इसके जो गवर्नर होंगे हैधराबाद और अंध्रा और तेलंगाना के governor आगे और cm जो हो जाएंगे के चंदर सेकर रहा हो जाएंगे तिलंगाना के ठीक है और इसका अंसर जो हो जायागा इस टी भी राधा कृष्णन पर इस्रोll has launched which initiative with students to engage them on space science activities आप लोगों के सामने है और इसको आप पढ़िए आंसर देने के एक बार पोस्तिस के लिए फिर तब तक में बताता हूं यहां पर बात इसरो की हुई है तो इसरो इंडियन स्पेस रिसर्च और इसका हैड़कौर्टर कहां पर है इसका हैड़कौर्टर बैंगलूरू में है और इसका आंसर जो हो जाएगा option C समवाद इसका आंसर हो जाएगा option C समवाद ठीक है इसरो ने एक भी initiative अपना ये किया हुआ है चात्रों से connect होने के लिए ठीक है और यहां पर यह भी हम जान लेते हैं कि इसरो के chairman कौन है इसरो के chairman है डाक्टर के सिवान डाक्टर के सिवा इसका अंसर बताईए यहाँ पार RBI से भी नितिया आयोग और इनकी सब्की बात हुई है तो इनके हेड़कौर्टर आप लोगों को पता होना चाहिए इनके चीफ पता होना चाहिए फिलाल RBI की बात हो रहे हैं तो RBI का हेड़कौर्टर कहां पर है मुंबई में है गवर्नर क की बात हो रहे ही से भी आगप कि सक्योर्टि इनकी से एक बॉंबड अफ इंडिया इसका हेड़कौर्टर कहां पर है मुंबई में से भी हेटकौर्टर मुंबई में है और इसके च् onc我न है इसके च्यारमेन है आजयत्या कि इस कुश्चन का अंसर नहीं आया या शका अंसर पढ़िए एक बार इस्राइल और इसका अंसर हो जाएगा ठीक है अगला क्वेशन आप लोगों के स्क्रीन पर है पढ़िए एक बार इस्राइल एंड विच कंट्री ऑफिसली कुट दी उनाइटेड नेसंस एजुकेशनल साइन्टिफिक एंड कल्चिरल अर्गनाइजेशन यानि की उनिसको ऑन 31 दिसंबर 2018 एमेट कंसर्ण दैट उनिसके फोस्टर्स एंट इसराइल बायस ठीक है यह क्वेशन हो गया हिंदी में भी लिखा हुआ है और इसका आप लोग आंसर देने की पोशिश करिए तब तक यहां पर हम जान लेते हैं कि उनिसको के बारे में इसका आप्शन फिलाल हो जाएगा इसका आंसर और यसे इसराइल और यसे ने अभी उनिसको को छोड़ने का मतलब फैसला किया हुआ है और यहां पर यह जानना ज़रूरी होगा कि उसका फॉंडिंग मेंबर भी था ठीक है और छोड़ क्यूं रहा है इसराइल और यह अमे capital और currency आप लोगों को पता होने चाहिए आप लोग कमेंट में करके बताएंगे नहीं तो आगे मैं आपको बताऊंगा अगला question आप लोगों की स्क्रीन पर इंडिया has granted permission to which payment bank to add new customers after it had initially barred the bank from opening bank accounts in zone 2018 option आप लोगों के सामने है question मैंने पढ़ दिया है बताने के कुसिस करिए आप लोग इसका लाल यहाँ पर इसका answer हो जाएगा इसका answer हो जाएगा option number D Paytm payment bank बात Paytm payment bank की हुई है तो इसका headquarter कहाँ पर है इसका headquarter Noida में है और यहाँ पर यह जाना ज़रूरी है कि June 2018 में RBI ने Paytm payment bank को new customer add करने के लिए रोक लगा दिया था क्यों लगा दिया था इसलिए लगा दिया था कि जो Paytm payment bank है वो किवाइसी नाउम को ठीक से पालन नहीं कर रहा था जो RBI की किवाइसी नाउम्स होती है उसको ठीक से पालन नहीं कर रहा था दूसरी चीज 100 क्रोन की net worth जो होती है बैंक के लिए पेटm bank के लिए जो भी payment bank क लिए 100 क्रोन net worth limit होती है उसको भी maintain नहीं कर पा रहा था तो इसलिए RBI ने जून 2018 में इसके रोक लगा दिया था और इसी के बाद ने जो इसकी मतलब CEO हुआ करती थी रेनु सत्ती उनको हटा दिया गया था और उनको हटा कर नए CEO बनाया गया था किसको सतीज गुपता को न अगला question आप लोगों की स्क्रीन पर इसको पढ़िए और एक बार आंसर देने के खुछ से कोशिस करिए फिर में बताता हूं government of India has infused rupees of capital into Yuko bank through preferential allotment as on 31st December 2018 option आप लोगों की सामने है बात यहां पर Yuko bank की हो रही है इस questions related और जो जानकारी है मैं आपको बता रहा हूं तब तक आप लोग question पढ़िए आंसर देने की कोशिस करिए बात Yuko bank की यहां पर हो रही है तो Yuko bank का headquarter कहां पर है Yuko bank का headquarter कहां पर है इसकी punchline क्या है किसी भी bank अगर हम आप लोगों को पहले भी बताये थे कि अगर हम जैसे कोई question कर रहे है और वहां पर कोई bank आ रही है तो उसका headquarter कहां है और उसकी punchline कहां यह पता होना चाहिए कोई Indian state आ रहा है तो उसकी capital CEO and governor पता होना चाहिए कोई नया देश आ रहा है को CEO का नाम हो जाएगा Yuko bank के CEO यानि की chief executive officer कौन है अतुल कुमार गोयर ठीक अब इसका answer बताइए इसका answer हो जाएगा option number A 3076 क्रोन इसका answer हो जाएगा ठीक अगला question आप लोगों की screen पर है which country introduced a new GAFA tax named after Google, Apple, Facebook and Amazon to ensure that the companies pay fair share of taxes in Europe on 1st January 2019 इस question को पढ़िए answer देने की कोशिस करिए गाफा ऐसे बनाया गया है Google से G ले लिया गया है Google का G ले लिया गया है Apple का A ले लिया गया है Facebook का F Amazon का A यह मिला कि GAFA tax बनाया गया है ठीक है इसका answer देने की कोशिस करिए आप लोग ठीक है इसका answer फिलाल हो जाएगा option number C France इसका answer होगा कौन से देश ने किया था यह France ने किया यह भी ठीक है और यहाँ पर इतने सारे देश है इनकी capital currency आप लोगों को पता होनी चाहिए फ्रांस इसका answer है फ्रांस की capital हो जाएगी Paris और इसकी currency जो हो जाएगे आप लोग comment में बताएंगे और यह tax किम लगाया गया यह सुनिश्चित करने के लिए tax लगाया गया कि जो companies है यह fair tax को जमा करेंगी ठीक है अगला question आप लोगों के screen पर यह रहा who has been signed in as new president आप ब्राजील हैं पर बात ब्राजील के हो रही है आप लोग question पढ़िए आंसर देने की इसका अंसर हो गया यह ठीक options इसका अंसर हो जाएगा इनका tenure क्या होगा अपने यहां प्रेसिडेंट का tenure जो होता फाइव यह होता है और यहां पर इनका tenure कितने का हो जाएगा four year इनका tenure हो जाएगा capital currency आप लोगों के screen पर है अगला question इंडिया है is cut import tax on crude palm oil sourced from Asian nations from 44% to । question को पढ़िए आपसे आप लोगों के सामने है आंसर देने के कोशिश करिए तब तक इस questions related और जानकारी मैं बता रहा हूं ठीक है इसका मतलब हो गया Asian का मतलब हो जाएग इसका headquarter कहां पर है इसका headquarter जकारता इंडोनेशिया में है और कितने देश हैं इसमें तो यह देखिए इसके 10 देश हैं इसमें 10 members हैं सारा कुछ आपकी screen पर लिखा है आप लोगों की स्क्रीन पर है इसका answer हो जाएगा option number D इसका answer हो जाएगा option number D अनिंदिता नयोग यह एनायम ठीक है इसका answer हो जाएगा और इनको award किसलिए दिया जा रहा है यह भी जान लेते हैं यह award इसलिए इनको दिया जा रहा है इसका answer रहा है और आप लोगों के सांने है बताईये नए अदेश के रूप में किसे नियूक्त किया गया इस question का हिंदी में मतलब होगा और इसका answer जो होगा, इसका answer होगा options विनोत कुमार यादो ठीक है, विनोत कुमार यादो यहाँ पर question ए भी बनता है कि इन्होंने succeed किसको किया, इन्होंने हटाया किसको इनसे पहले कौन था, तो विनोत कुमार यादो से पहले अश्वनी लोहानी जी दो थे, इसके नए, मतलब इसके अध्यश्व थे, ठीक है, विनोत कुमार यादो से पहले रेलवे बोर्ड के चेर्मेन अस्वनी लोहानी थे, अब विनोत कुमार यादो हो गए है, तो यहाँ पर यह भी पूशा जाता है किन्होंने सक्सेट किसको किया है तो इन्होंने अस्वनी लोहानी जी को हटाया है और कुश्चन यह भी आता है, कि विनोत कुमार याद और रेलवे बोर्ड के चेर्मेन बनने से पहले कहां पर काम कर रहे थे, तो यह भी जान लीजे कि railway board join करने से पहले ये SCR यानि की South Central Railway में General Manager थे South Central Railway में ये General Manager थे वहाँ से इनको हटा कर अब railway board का नया Chairman बना दिया गया है ठीक है अगला question आप लोगों के screen पर है इसको पढ़िए और answer देने की कोशिस के रिए एक बार बाकि मैं बताता हूँ इसको आप लोगों के सामने है इसको आप लोग देखिए और answer देने की कोशिस करिए इसका answer दीजिए आप लोग यहाँ पर यह जानना ज़रूरी है इसकी theme के आती तो theme थी future India science and technology प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्गाटन किया था ठीक है और दो तीन और चार को आज इसका उद्गाटन कर दिया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने दो दिन तक यह काम प्रभी चलेगा और कौन से अडिशन था question यह भी आता है 106 106 106 अडिशन था ठीक 106 अडिशन था यह theme आप लोगों के सामने है अंसर इसका हो जाएगा option number D जल अंदर ठीक इसका अंसर हो जाएगा option number D जल अंदर अगला question आप लोगों के screen पर है government has introduced minimum support price for how many items on minor forest produce based on recommendations of the MFP pricing sale constituted by tribal cooperative marketing development federation of India limited option आप लोगों के सामने है इसका अंसर देने के कोशिस करिए इसका अंसर हो जाएगा option A 17 इसका अंसर हो जाएगा option A 17 ठीक अगला question आप लोगों के screen पर है was shown in as the acting chief justice of आंदर प्रदेश high court on 1st January 2019 अभी आंदर प्रदेश ओड़ते लंगाना यहां पर अभी पहला question आपको मिला था कि आंदर प्रदेश को नया high court मिल गया है और कौन सा high court था वो देश का पचीसों high court था ठीक है तो यहां पे इसका अंसर बताईए आप लोगों को justice प्रवीन कुमार बात आंदर प्रदेश की हो रही है सीम आप लोग बताएंगे governor मैं बता रहा हूं ESL नर सिम्हन ठीक है अगला question आप लोगों पर स्क्रीन पर है who took charge as MD and CEO of Axis bank on 1st January 2019 following the retirement of सिखा सर्मा ठीक है यहां पर question को पढ़िए option आप लोगों के सामने है और answer देने की questions करिए और तब तक questions रहें रहती है मैं यहां पर बताता रहूंगा question को एक बार आप लोग पढ़े रहेंगे तो चीज़ें आपके दिमार्प में स्ट्राइक करेंगे तो चीज़ें आपके दिमार्प में श्ट्राइक करेंगे फिलाल एक्सिस bank का headquarter मुंबई में हो जाएगा और इसकी पंच लाइन क्या हो जाएगी बढ़ती का नाम जिंदगी इसका आंसर बताइए इसका आंसर जो हो जाएगा option C Amitav Chaudhary इन्होंने सिखा सर्मा को replace किया सिखा सर्मा भी retire हो गई और उनकी जगे पे Amitav Chaudhary जो हैं इसके MD और CEO बन चुके हैं और यहां पर यह भी जान लेते हैं कि Amitav Chaudhary जो है Axis Bank जोइन करने से पहले क्या थे कहां पर काम कर रहे थे यह भी question में पूछा जाता है तो Axis Bank जोइन करने से पहले यह HDFC Standard Life Insurance Company के MD और CEO हुआ करते थे इसके HDFC Standard Life Insurance Company के MDO CEO हुआ करते थे Amitav Chaudhary ठीक है इसका अंसर हो गया option से Amitav Chaudhary अगला question आप लोगों के screen पर है When did Defense Research and Development Organizations DRDO celebrate its establishment day named the DRDO day? Option आप लोगों के सामने हैं आंसर बताए DRDO का headquarter कहां पर है DRDO का headquarter है New Delhi में और इसके chairman को है Dr. G. Satis Radis के chairman है और इसका answer जो हो जाएगा 1st of January इसका answer हो जाएगा 1st of January 1st of January को DRDO day मनाया जाता है अगला question और last question आज का आप लोगों के screen पर है Prime Minister Narendra Modi inaugurated the 6th IRRI South Asia Regional Center in which city? Option आप लोगों के सामने हैं देखके बताएए प्रधान मंतरी इसका answer हो जाएगा option number A ठीक है वारानसी इसका answer हो जाएगा तो दोस्तों आज के session में बस इतना ही आज हमने किया 2nd of January का current affair MCQ ठीक है अगर इस वीडियो को आप लोग Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे page को like करना ना भूलें और अपने दोस्तों में भी इस course के बारे में इस channel के बारे में बताईए यहाँ पर आपको daily current affair MCQ कराया जाएगा ठीक है आज तीन तारीक है तो दो तारीक के MCQ आएगा कल चार तारीक रहेगे तो तीन तारीक के MCQ आएगा इस तरीके से आपको MCQ मिलेंगे ठीक है आज के लिए इतना है थेंक्यू सो मच्च